हेलो दोस्तों केपीटी कंपनी का तेरह M M drill machine model number है KID 13 तो मशीन को हमें पहले खोल के चेक करना है तो मशीन में क्या हुआ है। जिसका मशीन है खुद बोल रहा है मशीन किसी के पास रिपेयर किया था तो बढ़िया से इसको रिपेयर नहीं कर पाए हैं, मशीन अच्छे से चल नहीं रहा है, उसमें कार्बन भी ख़त्म हो गया है, थोड़ा फ्लाश दे रहा है। तो मशीन को खोल के चेक करना है उसमें क्या हुआ है। सीरीज में मैंने टेस्ट किया, मशीन चल रहा है। तो हम डायरेक्ट लाइन में नहीं चलाएंगे, तो पहले खोल के देखेंगे उसमें क्या हुआ है, उसी के बाद हम मशीन को ठीक करने के बाद लाइन में चला के देखेंगे, नहीं तो क्या होगा तो उसमें कुछ ख़राब हो सकता है। तो खोल के हमें चेक करने के बाद ही हम इसको रिपेयर कर पाएंगे। सभी को ऐसे करके काम करना है। मैं जैसे काम करता हूँ, आप मेरे काम को देखिए मैं कैसे काम करता हूँ। तो पहले मशीन को हम ओपन कर लेते हैं। तो सभी मशीन को ऐसे हम ओपन करते हैं, इस मशीन में ऐसे ओपन नहीं हो रहा है, बहुत ही टाइट है। देखिए ऐसे थोड़ा सा प्रेस करने के बाद आगे से थोड़ा प्रेस करने से ओपन हो जाता है। सभी मशीन में ऐसे होता है, इस मशीन में ऐसे नहीं हो रहा है। तो हमें ज़बरदस्ती नहीं करना है, थोड़ा सा धीरे से ठोक के, तो इसमें जो चौक से ऊपर हम थोड़ा सा ठोक के इसको वाइब्रेशन करने से कभी कभार खोल जाता है। तो हम ऐसे ही खोलने की कोशिश करते हैं। ये बड़े से ओपन हो गया है। तो आप इसमें देखिए इसमें क्या किया है, इसमें वायर को बढ़िया से फिटिंग नहीं किया है, ऐसे ही छोड़ दिया है। देखिए इसमें वायर ऐसे छोड़ दिया है। ये मशीन में एक चीज़ आप देखिए, इसमें जो पीछे वाला बैरिंग है ना, बैरिंग के ऊपर आपको रबर देखने को मिलेंगे। तो दूसरे जो भी मशीन है, सभी मशीन में आपको इसमें बैरिंग डायरेक्ट फिट होता है, इसमें ऐसे नहीं है। तो इसमें बैरिंग दिया गया है। तो मशीन का जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छे है। इसमें जो सामने वाला चौक जहाँ पे फिटिंग होता है, आगे वाला बैरिंग दिए गए हैं। तो इसमें जो वायर है, वायर को हम थोड़ा फास्ट में कटिंग करने के बाद इसमें बड़े से फिटिंग कर लेते हैं। देखिए इसमें कभी कभार क्या होता है, जहाँ पे काम करते हैं उसमें टेप नहीं होता है, जो पॉली होता है उसी से बाइंडिंग करके काम को चलाना पड़ता है। तो हम वायर को कटिंग करने के बाद बढ़िया से इसमें फिटिंग कर लेते हैं।
केपीटी कंपनी का मशीन है। मशीन का क्वालिटी मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। केपीटी कंपनी का फील्ड कॉयल एक साल पहले ख़राब हो गया था, मैंने ऑर्डर दिया था। कलकत्ता जो भी बड़े शॉप है जहाँ से हम सामान को ख़रीदते हैं, उसने बोला इसका फील्ड मार्केट में कमी मिलते हैं, तो हम मेरे को जल्दी चाहिए, तो उसने बोला आप इसको बाइंडिंग कर सकते हो। मैंने बाइंडिंग करने के बाद अभी भी चला रहा है मशीन, बढ़िया से चल रहा है। मशीन में और एक चीज़ मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, इसमें जो कार्बन होल्डर दिया है ना बहुत ही अच्छे हैं। इसमें मुझे कार्बन भी चेंज करना है, हम आपको आज कुछ दिखाएंगे कार्बन कार्बन होल्डर के बारे में। देखिए इसमें कार्बन टूट गया है, तो इसमें जो स्प्रिंग यूज़ किए बहुत ही छोटे हैं और थोड़ा प्रेशर भी है और होल्डर भी बहुत ही छोटे हैं। इसके अंदर पीतल का एक होल्डर देखने को मिलेंगे। थोड़ा हीट होने से कभी कभार फाइबर टूट जाता है, ऐसे नहीं होगा। तो आप देखिए इसमें कार्बन इसमें पेश करने से छोटे हो रहा है और इसमें बड़े से काम भी हो रहा है। तो इसमें स्प्रिंग बहुत ही छोटे हैं, तो इसमें फिट हो जाता है। तो इसमें मेरे को कार्बन चेंज करना है, तो इसमें जो वायर बाहर कर दिया उसको अंदर डालना है। कार्बन होल्डर के अंदर से वो फिट होते हैं, दोनों साइड में ऐसे ही फिटिंग होते हैं। आप जब भी मशीन को खोलते हो तो आप बड़े से देख लेना। और कभी-कभार क्या होता है, आपने मशीन खोल के देखा ऐसे ही छोड़ दिया है, तो आपको हम बता देते हैं जो भी ऐसे मशीन है उसका जो वायर होता है ना कार्बन होल्डर के अंदर से लेके जाते हैं, हम इसको पेश करके उसके अंदर डाल लेते हैं। तो आपको वायर को भी सावधानी से उसको लेके जाना है। देखिए इसमें कार्बन थोड़ा बड़ा है तो इसमें अंदर चला जा रहा है, बड़े ऐसे आगे पीछे हो रहा है। तो एक गोचेंग कंपनी का, मैकिटा कंपनी का जो C M four marble cutting machine है उसी का कार्बन हम इसमें यूज़ करेंगे। तो कार्बन का जो साइज़ है सेम है, तो मैंने उसमें साइज़ देख लिए है, तो उसमें थोड़ा बड़ा लग रहा है, तो हमें उसको फिटिंग करना है। तो हम आपको एक चीज़ दिखा रहे हैं कि होल्डर के अंदर ये फिट हो रहा है, किंतु ऐसे फिट नहीं होगा, इसमें थोड़ा घिसने के बाद इसको फिटिंग कर पाएंगे। तो हम फाइल ले लेते हैं, फाइल में थोड़ा घिसने के बाद इसको फिटिंग करके देखते हैं। थोड़ा सा घिसना है, उसके बाद उसे फिटिंग करना है। तो ऐसे करके हमें फिटिंग करके इसमें देखना है।
अभी बहुत सी कंपनी ने ऐसे मशीन तैयार करते हैं। सभी मशीन का कार्बन होल्डर अलग होता है, कार्बन भी अलग होता है। तो मार्केट में आपको कार्बन आपको ख़रीदने को नहीं मिलेंगे। तो आप कैसे रिपेयर करोगे? आपको रिपेयर भी करना है तो इतना कार्बन आप खरीद के नहीं लेके आ पाओगे, तो आपको बड़े से रिपेयर करना है। कैसे आप उसको रिपेयर कर पाओगे, तो उसी के लिए ये वीडियो हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए इसमें कार्बन को हम कटिंग कर लेते हैं। तो कार्बन को आगे पीछे करने के बाद ये बढ़िया से फिटिंग हो रहा है। तो इसमें स्प्रिंग को हमें फिट करना है। पुराना वाला जो कार्बन है उसी को स्प्रिंग को इसके अंदर हमें डाल के चलाना है। तो मानो इसमें स्प्रिंग ठीक है, कार्बन ख़त्म हो गया था, तो इसमें हम ऐसे सेट कर पा रहे हैं। कभी कभार क्या होता है, कार्बन तो बिल्कुल सही रहते है, स्प्रिंग ख़राब हो जाता है। हमें कैसे इसको फिटिंग करना है, तो स्प्रिंग तो मार्केट में खरीदने को नहीं मिलते हैं। आपको क्या करना है, आपको जो पाँच किलो हमारा मशीन है, जो भी मशीन है, उसी का सभी को कार्बन आपको चेक करके देखना है। तो देखिए मैंने इसको जोड़ लिए हैं। तो पुराना वाला कार्बन का वायर और नए वाला कार्बन का वायर के साथ दोनों को हम जोड़ लिया। आप सोल्डिंग भी कर सकते हो, नहीं तो हाथों से मोड़ के इसमें फिटिंग कर सकते हो, आपको जो सही लगे कर सकते हो। तो इसमें हम स्प्रिंग को फिटिंग कर लेते हैं। तो अपने हिसाब से आपको देख के स्प्रिंग का प्रेशर चेक करने के बाद, उसके बाद आपको कार्डिंग करने के बाद आपको कार्बन फिटिंग करना है। तो आपको उसमें भी आपको थोड़ा खोज करना है, उसी के बाद आप फिटिंग कर पाओगे। नहीं तो क्या होगा, आपने जो भी कार्बन मिलता है उसको इसमें फिटिंग कर देंगे। प्रेशर कम ज़्यादा होने से भी कार्बन कार्बन फिटिंग बढ़िया से नहीं होगा तो आर्मेचर जल सकता है, नहीं तो कार्बन ख़राब डालने से भी आर्मेचर जल सकता है। तो मशीन को हमें बड़े से अभी फिट कर पाएंगे। कार्बन बड़े से फिटिंग हो गया है। देखिए बड़े से कार्बन फिट भी हो गया है, हम बड़े से सेट कर लेते हैं। दोनों साइड का कार्बन होल्डर हम बढ़िया से फिटिंग कर लेते हैं। अभी फिटिंग हो गया है, तो थोड़ा फास्ट में मशीन को हम फिटिंग करते हैं। वायर को हम नाटों से कस लेते हैं।
तो इसमें गियर में हमें थोड़ा ग्रीसिंग कर लेना है। आपको धीरे धीरे घुमाना है, उसके बाद आपको धीरे से इसमें ग्रीसिंग डालना है। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा डालना है। इसमें जगह उतना नहीं होता है और ज़्यादा देने से रहेगा नहीं, बाहर हो जाएगा। तो बढ़िया से सब कुछ कवर को देखने के बाद आपको बढ़िया से इसमें कवर को फिटिंग करना है। तो इसमें जो मशीन को रिवर्स में काम आता है, जो स्विच बढ़िया से फिटिंग नहीं हो रहा था, उसको बढ़िया से आपको फिटिंग करना है। थोड़ा हम इसको फास्ट में नाट को कस लेते हैं, उसके बाद हम मशीन को फिटिंग करने के बाद चला के देखेंगे। मशीन में थोड़ा नाट को टाइट करके देखना है। तो इसको मशीन में जब भी चला रहे हैं तो उसमें साउंड क्लियर नहीं आ रहा है, तो हम टाइट करने के बाद चला चला ऐसे चल रहा है। इसमें साउंड भी बिल्कुल ठीक है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरा वीडियो आपको कैसा लगा।